बाघ गुफाएं स्थित हैं। इसका आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। भारत माता के चित्रकार थे। आंसर है ऑप्शन बी अवनींद्रनाथ टैगोर। बादामी गुफा संख्या एक की छवियां हैं। आंसर है इसका ऑप्शन ए नटराज के रूप में भगवान शिव। कालकाचार कथा और कल्प सूत्र में चित्रित किया गया है। आंसर है ये है जैन लघु चित्र। प्रसिद्ध चित्र महालक्ष्मी जिसे धातु किवाड़ पर चित्रित किया गया है उसके रचनाकार हैं। धातु किवाड़ यानी कि शटर पर महालक्ष्मी चित्र बनाया है ऑप्शन सी अतुल डोडिया जी ने। उस कलाकार का नाम बताइए जिसे कैलेंडर आर्ट फर्नालाड लेजर और हेनरी रूसो की कृतियों से प्रेरणा मिली। ये कलाकार थे ऑप्शन डी भूपेन खक्कर जी। प्रसिद्ध समकालीन कलाकार अमित अंबालाल यहाँ से हैं। अमित अंबालाल थे गुजरात अहमदाबाद से। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन डी। नंदलाल बोस के कलाकार जीवन में मुख्य परिवर्तन डैश के चित्र देखने के बाद आए। तो ये परिवर्तन आए उनके जीवन में अजंता भित्ति चित्र देखने के बाद। आंसर है ऑप्शन डी। प्रारंभिक गोथिक मोजेक कला में टीसेरई क्या है? तो टीसेरई है छोटे रंगीन घन, ऑप्शन डी। सबसे महत्वपूर्ण न्यूनतमवादी कलाकारों में से एक हैं। इसका आंसर है ऑप्शन ए कार्ल आंद्रे। किसने विश्व प्रसिद्ध सिस्टीन चैपल पर छत पर 1505 से 1512 में उसे चित्रित किया? ये चित्रित किया माइकल एंजेलो ने। आंसर है ऑप्शन बी। पाल लघुचित्र इनसे संबंधित थे। आंसर है इसका ऑप्शन बी बौद्ध धर्म। अवतार सिंह पवार संबंधित थे। आंसर है ऑप्शन सी मूर्तिकला। कालकाचार कथा का यह एक हस्तलिखित चित्र है। आंसर है ऑप्शन बी जैन। उस चित्रकार का नाम लिखिए जिसने अंधे होने के बावजूद भी अपना काम जारी रखा। आंसर है ऑप्शन डी विनोद बिहारी मुखर्जी। काले और सफेद रंग के साथ ज्यामितीय अमूर्त चित्रकारी करने वाले कलाकार का नाम लिखिए। आंसर है इसमें ऑप्शन बी नसरीन मोहम्मदी। लखनऊ का चित्र किसने बनाया है? आंसर है ऑप्शन बी मदन लाल नागर। हिमालय पर्वत के चित्रों के लिए कौन प्रसिद्ध है? आंसर है option B Nicholas Roerich. Somnath Hore संबंधित थे। आंसर है ऑप्शन बी प्रिंट मेकिंग।
पचमढ़ी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? आंसर है इसका ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। भीमबेटका गुफा के चित्र हैं। आंसर है ऑप्शन सी सांप्रदायिक सभा। हड़प्पा सभ्यता के स्थल लोथल और धोलावीरा स्थित हैं। आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत में। जोगीमारा गुफा के चित्रों की अवधि है। इसका आंसर है ऑप्शन ए अजंता गुफाओं के चित्रों से पहले की। 1508 से 11 में किसने द स्कूल ऑफ एथेंस नामक पेंटिंग का निर्माण किया था? इसका आंसर है ऑप्शन सी राफेल सेंजियो। कौन सा एम एफ हुसैन का चित्र है? आंसर है इसमें ऑप्शन बी मदर टेरेसा। भित्ति चित्रकारी की तकनीक जो ताज़ा चूने के लेप पर निष्पादित की जाती है उसे कहा जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए फ्रेस्को। मिर्जापुर के पूर्व ऐतिहासिक चित्रों में हम किसकी छवियां देख सकते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन ए घोड़े और हाथी। अपने दो चहेते कलाकार डेविड हॉकनी और भूपेन खक्कर के साथ जेम्स बॉन्ड के रूप में स्वयं चित्र बनाने वाले कलाकार हैं। ये हैं Atul Dodiya, option D. Statue of Unity किसकी कलाकृति है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को डिजाइन किया है ऑप्शन ए राम सुतार जी ने। मुंबई स्थित उस कलाकार का नाम बताइए जो अपनी जल वर्ण आकृतियों के लिए जाने जाते हैं। आंसर है ऑप्शन ए समीर मंडल। बद्रीनाथ आर्य के चित्र का शीर्षक चुनिए। आंसर है ऑप्शन ए गंगा अवतरण। नंदलाल बोस के कलाकार जीवन में मुख्य परिवर्तन डैश के चित्र देखने के बाद आए। तो ये परिवर्तन आए उनके जीवन में अजंता भित्ति चित्र देखने के बाद। आंसर है ऑप्शन डी। प्रारंभिक गोथिक मोज़ेक कला में टीसेरई क्या है? तो टीसेरई है छोटे रंगीन घन, ऑप्शन डी। सबसे महत्वपूर्ण न्यूनतमवादी कलाकारों में से एक हैं। इसका आंसर है ऑप्शन ए कार्ल आंद्रे। किसने विश्व प्रसिद्ध सिस्टीन चैपल पर छत पर 1505 से 1512 में उसे चित्रित किया? ये चित्रित किया माइकल एंजेलो ने। आंसर है ऑप्शन बी।